ओके जी, तो अब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर शुरू करते हैं, complications of suppurative otitis media. Suppurative otitis media मतलब एक्यूट सपुरेटिव ओटाइटिस मीडिया भी इसके अंदर आएगा और क्रॉनिक सपुरेटिव ओटाइटिस मीडिया भी इसके अंदर आएगा। उनके जो Complications कुल मिला के होंगे ना, अब हम वो पढ़ेंगे। नॉर्मली अभी Complications ज़्यादातर आती नहीं है पेशेंट्स के अंदर, आ, क्योंकि अब एंटीबायोटिक का दौर है, एंटीबायोटिक से मोस्टली पेशेंट हम ट्रीट कर देते हैं तो कॉम्प्लिकेशन की स्टेज आती नहीं है, उससे पहले पहले हम ट्रीट कर देते हैं। लेकिन अभी भी जो बैकवर्ड एरियाज़ के लोग हैं, रूरल एरियाज़ के लोग हैं, ठीक है, जिनको अच्छी असेस नहीं है एंटीबायोटिक्स की या फिर अच्छे हॉस्पिटल की असेस नहीं है, ठीक है, तो उनमें अभी भी देखा जाता है मसला मसाइल जिन जिनकी पुअर है सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस हैं या जो मतलब एजुकेशन उनकी अच्छी नहीं है, हेल्थ अवेयरनेस नहीं है, ठीक है, तो उनमें अभी भी ये आ, मतलब देखे जाते हैं Complications. वो लोग अभी भी सिर्फ जो एयर डिस्चार्ज है उसको नॉर्मली लेते हैं कि खुद ब खुद ही ठीक हो जाएगा, लेकिन वो आपको पता है क्रॉनिक कंडीशन होती जाती है और आहिस्ता आहिस्ता इसकी Complications बाद में आती हैं। उसके बाद हम देख लेते हैं factors influencing development of complication, ठीक है। अब वो फैक्टर्स होंगे जो इसके रिस्क को बढ़ाते हैं, Complications आ सकती हैं। सबसे पहले तो हमारा एज आता है, एज फैक्टर होगा, मतलब जो बच्चे होंगे या बूढ़े होंगे उनकी आपको पता है इम्यूनिटी वीक होती है, उनकी इम्यूनिटी वीक होगी, उनके अंदर बैक्टीरिया ज़्यादा विरुलेंट बन के आएगा और वो कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा ला सकेगा। उसके बाद जो पुअर सोशो इकोनॉमिक के लोग हैं, ठीक है, उनको उनकी हेल्थ अवेयरनेस ही इतनी अच्छी, ठीक है, और ना ही उनको हाइजीन अच्छा है उनका, तो उनमें ये Complication ज़्यादा देखने को मिल सकती हैं। उसके बाद विरुलेंस ऑफ ऑर्गेनिज्म, ठीक है, आपको पता है कि आजकल जो बैक्टीरियाज हैं वो तो आधी एंटीबायोटिक्स को रेजिस्टेंट हो चुके हुए हैं, या फिर अगर हम पेशेंट को एंटीबायोटिक देते हैं तो वो पूरा टाइम पीरियड एंटीबायोटिक लेते नहीं है, या फिर जो फार्मास्यूटिकल्स कंपनीज हैं जो एंटीबायोटिक्स बना रही हैं अगर वो अच्छी नहीं बना रही तो तो भी मसले मसाइल आ सकते हैं, Complications की तरफ पेशेंट जा सकता है। अब जैसे स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया की टाइप थ्री का जो बैक्टीरिया है वो ऑटोलाइसिन और न्यूमोलाइसिन बना रहा है। ऑटोलाइसिन जो है कि मतलब उसकी सेल डिवीजन के लिए हेल्प कर रही होती है। जब दो सेल्स होते हैं ना ये बैक्टीरिया के, अगर दो सेल्स हैं इनके दरमियान पेप्टाइडोग्लाइकन इन दोनों को जोड़ के रखा होता है, ठीक है, उस पेप्टाइडोग्लाइकन को तोड़ने के लिए हमें ऑटोलाइसिन चाहिए होता है। तो इस बैक्टीरिया के अंदर ऑटोलाइसिन प्रेजेंट होता है, ये जल्दी जल्दी से डिवाइड करता है, बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा बन रहे होते हैं। और फिर इनके अंदर न्यूमोलाइसिन भी प्रेजेंट है, न्यूमोलाइसिन इनको बचा रहा होता है हमारी सेलुलर इम्यूनिटी से, जो हमारी अपनी इम्यूनिटी है उससे भी इसको बचा रहा होता है, और जो हमारे एंटीबायोटिक्स के अटैचमेंट है उससे भी बचा रहा होता है। एक तरह की विरुलेंस ही इनकी इंक्रीज हो रही है, ठीक है, बैक्टीरियाज की। फिर जैसे हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा है, आजकल ये भी हमारे जो है ना बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स को रेजिस्टेंट हुए हुए हैं, क्लोरामफेनिकॉल को रेजिस्टेंट हुए हुए हैं, स्यूडोमोनास एरोजिनोसा है वो भी बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंट स्ट्रेन्स निकाल रहे हैं, जैसे मेथिलिन रेजिस्टेंस स्टेफिलोकोकस ऑरियस वगैरह भी आप लोगों ने पढ़े होंगे जब हमने फार्माकोलॉजी पढ़ी थी। तो आहिस्ता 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 बैक्टीरिया भी डेंजरस होते जा रहे हैं। और उसके बाद हमारे आ जाएंगे इम्यूनो कम्प्रोमाइज होस्ट, जो मतलब जिनकी इम्यूनिटी वीक हुई हो, जैसे एड्स के पेशेंट होंगे या फिर अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ है जिनकी डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं की गई, या फिर जो इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स पे होंगे जैसे कोई रूमेटॉइड आर्थराइटिस का पेशेंट है या कोई कीमोथेरेपी है जो कैंसर की थेरेपी चल रही है, उनकी भी इम्यूनिटी वीक होती है, तो वो वल्नरेबल होते हैं इन्फेक्शन को, इन्फेक्शन होंगे, Complications आएंगी। उसके बाद प्री फॉर्म्ड पाथवे, पहले से ही पाथवे बने हुए हैं कि Complication हो सके। मिसाल के तौर पे किसी को मिडिल का इन्फेक्शन हुआ है तो अगर उसके जो पूरा स्ट्रक्चर है, हमारा मिडिल का स्ट्रक्चर है, अगर वही कमज़ोर होगा तो इन्फेक्शन निकल के ईजिली हमारा आ, दूसरे एरियाज में जा सकता है। जैसे आप समझ लो एक कमरे की दीवार है, अगर उसकी दीवार के अंदर तड़ेड़ है या फिर कोई सुराख है, तो अगर इस इस रूम के अंदर कोई मसला हुआ है तो साथ वाले रूम में भी मसला हो जाएगा। तो इसका मतलब यही होता है कि अगर प्री फॉर्म पाथवे होंगे ना तो फिर मसले मसाइल आएंगे। प्री फॉर्म पाथवे मैं आगे जाके बताता हूँ कि कैसे कैसे पाथवे बने होंगे। उसके बाद कोलेस्टीटोमा अगर बन जाएगा, कोलेस्टीटोमा आप लोगों को पता है कि हमारी बोन को इरोड कर रहा होता है, ओस्टाइटिस कर रहा होता है, इन्फ्लामेशन कर रहा होता है बोन की, ठीक है। फिर ग्रैनुलेशन टिश्यू बना रहा होता है। एक तरह की क्रॉनिक ओटाइटिस मीडिया के अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि बोन की डिस्ट्रक्शन कर रहा होता है। तो फिर जब बोन की डिस्ट्रक्शन होगी तो बोन ही तो हमारा मेन स्ट्रक्चर है जो हमारे बाकी स्ट्रक्चर्स को प्रोटेक्ट करके रख रहा होता है। मतलब ये बोन ही है ना जो मिडल लेयर की, उसमें बाकी स्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट करके रखा हुआ है। अगर बोन टूट जाएगी कोलेस्टीटोमा की वजह से तो हमारे जो सराउंडिंग स्ट्रक्चर है उनकी उनमें हमारा बैक्टीरिया इन्वेड हो जाएगा, हमारी Complication आनी शुरू हो जाएंगी, ठीक है। और उसके बाद आप लोगों ने एक बात याद रखनी है, एक्यूट suppurative otitis media हो या फिर क्रॉनिक suppurative otitis media हो, अगर वो हमारी म्यूको पेरियोस्टियल लाइनिंग तक महदूद है तो हम सेफ हैं। अगर उसके बाद वो बोन्स के अंदर चला गया तो हमारी Complication आनी शुरू हो जाएगी। म्यूको पेरियोस्टियल लाइनिंग क्या होती है कि जो हमारा म्यूकोसेल पढ़ाई है ना मैंने आप लोगों को, हमारी मिडिल के अंदर प्रेजेंट है म्यूकस लाइनिंग, उसके नीचे एक ना पेरियोस्टियल लेयर होगी। पेरियोस्टियल लेयर होती है जो मतलब बोन के ऊपर लेयर प्रेजेंट है, कनेक्टिव टिश्यू की लेयर होती है। इसके अंदर हमारी ना ब्लड वेसल्स होती हैं जो हमारी न्यूट्रिशन दे रही थी बोन को भी, ऊपर म्यूकस सेल्स को भी न्यूट्रिशन दे रही होती है, ठीक है। अगर ये दो लेयर तक हमारा इन्फेक्शन महदूद है ना तो हमारा आ, मतलब Complication से महफूज है। अगर उससे आगे चला गया बोन्स के अंदर इरोजन होगी बोन्स की तो हमारा इन्फेक्शन Complication की तरफ चला जाएगा। उसके बाद देखते हैं कि pathways of spread of infection, कौन से कौन से पाथवे होंगे जहाँ से इन्फेक्शन स्प्रेड करेगा। इन्फेक्शन स्प्रेड करेगा तो उसके बाद ही Complication आएंगी ना, सराउंडिंग स्ट्रक्चर्स इन्वेड हो चुके हुए हैं। सबसे पहला पाथवे है कि डायरेक्ट बोन इरोजन हो रही है, कि डायरेक्टली ही हमारी बोन इरोड हो रही है, बोन इरोड होगी तो सराउंडिंग स्ट्रक्चर इन्वॉल्व हो जाएंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि एक्यूट suppurative otitis media में बोन कैसे इरोड हो रही होगी, हाइपरीमिक डीकैल्सिफिकेशन हो रही होगी। हाइपरीमिक का मतलब होता है कि हमारी जो ब्लड वेसल है वो कंजेस्टेड हो जाएंगी। मिसाल के तौर पर अगर ये हमारी बोन है, इसको जो ब्लड वेसल सप्लाई कर रही थी ब्लड, ठीक है, अगर वो कंजेस्टेड हो जाएगी, उसका डायमीटर बिल्कुल डिक्रीज हो जाएगा, आ, हमारी बोन की ब्लड सप्लाई डिक्रीज होगी, ब्लड सप्लाई डिक्रीज हुई तो हमारी बोन को कैल्शियम नहीं मिलेगा, ठीक है, कैल्शियम नहीं मिलेगा तो हमारी बोन्स वीक होती जाएंगी और आहिस्ता आहिस्ता इरोड होती जाएंगी, टूटती जाएंगी, टूटती जाएंगी, टूटती जाएंगी, एट the end एक दिन खत्म हो जाएंगी, जिसकी वजह से हमारा फिर इन्फेक्शन जो होगा वेंस के थ्रू आ रहा था पीछे से या किसी भी रूट के थ्रू आ रहा था, वो हमारा सराउंडिंग स्ट्रक्चर को इन्वेड कर देगा, उसको हम कहेंगे हाइपरीमिक डीकैल्सिफिकेशन, ठीक है। उसके बाद हमारा जो क्रॉनिक suppurative otitis media वाले पेशेंट होंगे उनके अंदर डायरेक्टली हमारी इन्फ्लेमेशन हो सकती है ग्रेनुलेशन टिश्यू की वजह से, आपको पता है इन्फ्लेमेटरी सेल्स वगैरह गए होंगे, या कोलेस्टियोटोमा हमारी बोन को डिजोल्व कर रहा होता है। कोलेस्टियोटोमा मैंने आपको बताया था कोलेस्टियोटोमा इंजाइम रिलीज कर रहा होता है ऐसे जो कोलेजिनेजेस वगैरह, और मैंने आपको तब पढ़, पढ़ाए थे, ठीक है, वो इंजाइम्स हमारी बोन को खा रहे होते हैं। उसके अलावा ग्रेनुलेशन टिश्यू है जो डायरेक्टली हमारे इन्फ्लेमेटरी सेल्स हैं, उनके अंदर बैक्टीरिया वगैरह इन्वॉल्व है और वो हमारी बोन को इरोड करते जाएंगे। उसके बाद हम देखते हैं कि ना वीनस थ्रोम्बोफ्लेबिटिस कंडीशन आ रही होती है। थ्रोम्बोफ्लेबिटिस आपको पता चल रहा होगा कि थ्रोम्बस है, मतलब क्लोटिंग भी हो रही है, साथ फ्लेबिटिस है, मतलब हमारी इन्फ्लामेशन हो रही है वेन्स की, ठीक है। ये क्या कंडीशन हो रही होगी, बुक में थोड़ा मुश्किल लिखा हुआ था, आप, आप लोगों ने समझने की कोशिश करनी है। जो हमारी बोन्स होती है ना, बोन्स के अंदर भी आपको पता है ब्लड सप्लाई हो रही होती है, तो उसके अंदर ना केनाल्स होती हैं, उसके अंदर ब्लड वेसल्स तो जाएंगी नहीं बोन के अंदर, उसके अंदर केनाल्स होती है, बोनी केनाल्स, ठीक है। उसके थ्रू हमारा ब्लड मूव कर रहा होता है हमारे बोन्स के अंदर। उन केनाल्स को हम कह रहे होते हैं हवर्सियन केनाल्स। फिर हवर्सियन केनाल के अंदर से भी ना वेन्स निकल रही होती हैं। आपको पता है वीनस सिस्टम तो पूरा बनना ही है ना, जो उसके अंदर वेन्स होंगी, हवर्सियन केनाल्स होंगी, वो भी तो हमारे ब्लड के साथ कनेक्ट होंगे किसी के थ्रू। तो उसकी जो वेन्स होंगी ना हवर्सियन केनाल की, उसको हम कहेंगे वेन्स ऑफ हवर्सियन केनाल, ठीक है। ये पूरा हवर्सियन केनाल येलो वाली आ गई, मोटी वाली हमारी वेन्स आ गई, वेन्स ऑफ हवर्सियन केनाल। फिर जो आ गई हमारी हवर्सियन केनाल की वेन्स है वो कनेक्ट होंगी ड्यूरल वेन्स के साथ, ठीक है। हमारी ड्यूरल वेन्स है छोटी वाली, ड्यूरल वेन्स के साथ हमारी कनेक्ट होगी वेन्स ऑफ हवर्सियन केनाल। तीन चीज़ें समझ आ गई, पहले आ गई हमारी हवर्सियन केनाल, दूसरी आ गई when of हवर्सियन केनाल, तीसरी आ गई when of ड्यूरल वीनस, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जो जो when of dura है, ठीक है, वो जाके ड्रेन हो रही होगी ड्यूरल वीनस साइनस के अंदर। आप लोगों ने ड्यूरल वीनस साइनस पढ़े हुए हैं ना, ब्रेन के अंदर जो सारे सजिटल साइनस थे, आ, आपको पूरा एक साइनस सिस्टम पढ़ा होगा, जिसके जो हमारा आप इंडायरेक्टली कह लोगे जो हमारी ब्रेन की वेन्स है, ठीक है, वो सारा ड्यूरल सिस्टम के अंदर ड्रेन हो रहा होगा, ठीक है। उसके बाद जो हमारी आगे छोटी मोटी कॉर्टिकल वेन्स होंगी हमारे ब्रेन को सप्लाई कर रही होंगी, ये आपने ड्यूरल सिस्टम के अंदर पढ़ा होगा। अब बोन के अंदर हमारा इन्फेक्शन है वो उसकी केनाल्स के अंदर जाएगा, केनाल से फिर आता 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 हमारे वीनस सिस्टम के अंदर आ जाएगा, ड्यूरल वीनस सिस्टम के अंदर आ जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पे क्लोटिंग भी देखने को मिल सकती है, वेन्स की इन्फ्लेमेशन देखने को मिल सकती है, जिस कंडीशन को हम कहेंगे हम थ्रोम्बोफ्लेबिटिस हो रहा है अब। और ये हवर्सियन केनाल कौन सी वाली है, ये हमारी मस्टॉइड की हवर्सियन केनाल है। मस्टॉइड जो बोन होगी ना, आपको पता है मस्टॉइड जो हमारा पीछे एयर सेल्स है उसके अंदर भी इन्फेक्शन जाना है ना, तो मस्टॉइड की जो हवर्सियन केनाल होंगी, मस्टॉइड का इन्फेक्शन हुआ, वो इन्फेक्शन गया हवर्सियन केनाल में, हवर्सियन केनाल से हमारे ड्यूरल वीनस साइनस के अंदर चला गया, ठीक है। और उसके बाद हमारे आ जाएगा प्री फॉर्म पाथवेज आ जाएंगे, इनमें जो आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ प्री फॉर्म पाथवेज इन्फेक्शन बहुत जल्दी फैल रहा होगा। सबसे पहले कॉन्जेनिटल डेहिसेंस आ जाएंगे। डेहिसेंस को आपने आसान अल्फाज में समझना है तो तड़ेड़ समझ लो, या समझ लो कि जो हमारा स्ट्रक्चर है वो मेंटेन नहीं है, उसके अंदर कोई ना कोई मसला चल रहा है, दरार वगैरह उसके अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। जैसे आप समझ लो कि बोनी फेशियल कनाल के अंदर कोई दरार प्रेजेंट हो, बोनी फेशियल कनाल एक लंबी सी कनाल होती है, आप ये समझ लो कि जो हमारा मिडल ईयर के अंदर भी आप कनाल गुजरी होती है, ठीक है, आपने ऐसे टेढ़ी सी कनाल पड़ी थी जिसके अंदर से हमारी फेशियल नर्व गुजरी होती है, अगर वो कनाल डिस्ट्रॉय हो जाएगी तो हमारी फेशियल नर्व पे वजन आएगा, तो हमारे फेशियल वीकनेस आनी शुरू हो जाएगी। या फिर अगर हमारा फ्लोर ऑफ मिडल ईयर है, जो नीचे फ्लोर है उसके नीचे आपको बताया था मैं जब हम एनाटॉमी पढ़ रहे थे, जगुलर बल्ब गुजर रहा है जिसके अंदर जगुलर वेन वगैरह प्रेजेंट है और हमारी दो तीन नर्व्स प्रेजेंट है, eight nine eight nine ten nerves present है, ठीक है। वहाँ से अगर इन्फेक्शन आए, फ्लोर अगर हमारा डेहिसेंस इन्फेक्शन आएगा तो हमारे जगुलर बल्ब में एंटर हो जाएगा, जगुलर बल्ब की Complications आ जाएंगी। फिर पेटेंट सुचर्स हो सकते हैं, मतलब सुचर्स खुले रह गए, जैसे पेट्रोस्केमस सुचर्स होते हैं। हमारा जो टेम्पोरल बोन है ना उसका एक स्केमस पार्ट होता है, एक पेट्रस पार्ट होता है, उनके दरमियान में सुचरिंग हो रही होती है। अगर सुचर्स खुले रह जाएंगे तो वहाँ से इन्फेक्शन ईजिली हमारे ब्रेन में इन्वेड कर सकता है। फिर प्रीवियस स्कल सुचर, मतलब कोई एक्सीडेंट हुआ है स्कल के अंदर फ्रैक्चर हुआ है, जो फ्रैक्चर हमारा हील होता है ना, वो आपको पता है स्कारिंग के थ्रू हो रहा होता है, फिब्रस स्कार आ रहे होते हैं, तो फिब्रस स्कार में से हमारा जो इन्फेक्शन होता है वो ईजिली इन्वेड कर सकता है, वो बोन रहती ही नहीं है उसके बाद, जैसी बोन पहले होती थी, फाइबर होते हैं, फाइबर में से हमारा इन्फेक्शन ईजिली कहीं ना कहीं ट्रैवल कर सकता है। उसके बाद सर्जिकल डिफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि सर्जिकल करते करते जैसे स्टेपिडेक्टोमी करते करते, मतलब स्टेपिस को रिमूव करते करते इन्फेक्शन फैल गया इनर ईयर के अंदर, या कोई फेनेस्ट्रेशन वगैरह छोड़ दिया हमने, बोन के सुराख छोड़ दिया, या मस्टेडेक्टोमी की तो उस दौरान इन्फेक्शन हमने फैला दिया, ठीक है। सर्जिकल डिफेक्ट आ सकते हैं जो कि किसी सर्जन से गलती हो चुकी हो, ठीक है। उसके बाद हमारी ओवल और राउंड विंडो से इन्फेक्शन फैल सकता है। आप लोगों को पता है जो हमारी जो मीडियल वाल है उसके ऊपर राउंड विंडो और ओवल विंडो प्रेजेंट है, ठीक है। वहाँ से इन्फेक्शन हमारा इनर ईयर के अंदर जा सकता है। इनर ईयर के अंदर जाएगा तो इनर ईयर की Complications आएंगी, ठीक है। फिर इन्फेक्शन फ्रॉम लेब्रिंथ, अगर हमारा इनर ईयर के अंदर इन्फेक्शन चला गया है तो वहाँ से कहाँ कहाँ पे इन्फेक्शन जा सकता है। एक आप लोगों को पता है एक्विडक्टो वेस्टिबुलर आप लोगों ने पढ़ी होगी, जो हमारी मनिंजीज निकल के आ रही थी एक्विडक्ट, फिर वो आगे हमारा जो पेरीलिम्फ था वो बना रही थी, आप लोगों को मैंने पढ़ाया था ना, एक एंडोलिम्फ होता है एक पेरीलिम्फ होता है, ठीक है। जो पेरीलिम्फ था वो हमारा सी एस एफ के थ्रू बन रहा था, अगर वहाँ पे पेरीलिम्फ तक इन्फेक्शन चला गया, पेरीलिम्फ से हमारा वेस्टिब्यूल के ज़रिए जो एक्विडक्टो वेस्टिब्यूल है वहाँ से चल जाएगा हमारा मनिंजीज के अंदर, तो मनिंजाइटिस हो सकता है, ठीक है। फिर जो हमारी एट्थ नर्व, आपको पता है कि कोकलिया और वेस्टिब्यूल के साथ एट्थ नर्व अटैच है, ठीक है। एट्थ नर्व के थ्रू थ्रू अब इन्फेक्शन हमारा जा सकता है। आपको पता है जो हमारी एट्थ नर्व निकल के आ रही होती है ब्रेन स्टेम से, वो इंटरनल एकॉस्टिक मीटर से निकल आ रही निकल के आ रही होती है, एक बोनी कनाल होती है, ये इंटरनल एकॉस्टिक मीटर से हमारा ऊपर अगर ये ब्रेन स्टेम था यहाँ से हमारी एट्थ क्रेनियल नर्व निकली है तो इसमें से गुजर के आ रही होती है, तो अगर यहाँ से इन्फेक्शन ट्रैवल कर रहा था, करता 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 इन्फेक्शन जाएगा हमारा ब्रेन स्टेम के अंदर चला जाएगा, ठीक है। एक तरह के रूट्स ही है ना ये इन्फेक्शन के, तो बस ये आप लोगों ने याद रख लेने, आगे जाके काम आएंगे।